हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस नए सेशन में अपन बात करेंगे क्वेश्चंस की, ठीक है। जो आपके टेस्ट सीरीज हमने स्टार्ट की है उसमें वन बाय वन करके चैप्टर्स को लिया जाएगा। यहाँ पे अपन स्टार्ट कर रहे हैं हाइड्रोकार्बन से, ठीक है। हाइड्रोकार्बन में पहले अपन पढ़ेंगे एल्केन के बारे में, ठीक है। एल्केन में जो क्वेश्चंस हैं मेन, उनको अपन डिस्कस करेंगे कि किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं आपके नीट और जेई एग्ज़ाम में, ठीक है। तो लेवल फर्स्ट लेंगे, फिर सेकंड लेंगे, ऐसे लेवल अपग्रेड करते रहेंगे, ठीक है। तो लेवल फर्स्ट के जो क्वेश्चन हैं वो अपन देखेंगे इस सीरीज़ में। देखिएगा एल्केन के, alkanes को अपन यहाँ पे डिस्कस करेंगे क्वेश्चन के फॉर्म में। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं लेवल फर्स्ट के, ठीक है। देखो बेटा, यहाँ पे क्वेश्चन आता है आपके नोमेनक्लेचर से, आइसोमेरिज्म से और प्रिपरेशन ऑफ एल्केन से, ठीक है। कि एल्केन में जो लेवल फर्स्ट होगा आपके लेवल फर्स्ट, इसमें क्वेश्चंस बनेंगे जो वो होंगे नोमेनक्लेचर से, आइसोमेरिज्म से और प्रिपरेशन मेथड से होंगे। क्लियर? तो देखिएगा फर्स्ट नंबर जो क्वेश्चन होगा वो होगा आईयूपीएसी नेमिंग का। देखिएगा IUPAC name of the following compound, जो दिया गया कंपाउंड है उसका आईयूपीएसी नेम आपको बताना है। तो जब भी आईयूपीएसी नेम आप लिखते हैं तो आप क्या करते हैं बेटा, सबसे पहले कंपाउंड को ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है। उसके बाद लॉन्गेस्ट कार्बन को सिलेक्ट करते हैं। इसमें देखिएगा लॉन्गेस्ट कार्बन चेन जो है वो इस डायरेक्शन से हो जाएगी यहाँ पर, ठीक है। तो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन हो गई, जिसमें थ्री कार्बन पे क्या ऐड है बेटा, मिथाइल ग्रुप है। तो इसका नाम हो जाएगा three methyl, three methyl hexane, three methyl hexane. तो देखिएगा ऑप्शन में three methyl hexane, three ethyl pentane, two three di methyl pentane और टू टू डाई मिथाइल पेंटेन। तो आंसर क्या जाएगा बेटा, three methyl hexane. Clear? Next number question देखिएगा, the number of sigma bond formed in ethane by the overlapping of S P three S P three orbit. तो देखिएगा जब कार्बन कार्बन होता है तो इसमें एक ही क्या होता है, सिग्मा बॉन्ड प्रेजेंट होता है। तो देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर sp3 carbon हो गया और यहाँ पर sp3 carbon हो गया, तो इनका जो, अ, शीर्ष अतिव्यापन हो रहा है, हेड टू हेड कांटेक्ट हो रहा है, इससे केवल एक ही सिग्मा बॉन्ड फॉर्म होता है। तो देखिएगा ऑप्शन है सेवन, फाइव, वन और फोर, तो हो जाएगा आंसर वन। ठीक है बेटा, सॉल्यूशन भी देख सकते हैं आप। Carbon carbon bond is sp3 sp3 overlapping और वहां पे केवल एक ही सिग्मा बॉन्ड होता है। क्लियर बेटा? नेक्स्ट देखिएगा, how many type of carbon atom are present in two two three trimethyl pentane. तो देखिएगा पहले आप इसकी स्ट्रक्चर बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं बेटा? स्ट्रक्चर। देखिएगा पहले ऑप्शन क्या है, यहाँ पर वन टू थ्री फोर, तो इन ऑप्शन में आपको इसका आंसर ढूंढना है कि इस कंपाउंड में कितने टाइप के कार्बन एटम प्रेजेंट होंगे। तो देखिएगा स्ट्रक्चर हो जाता है इसका, मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ कर देता हूं। पांच कार्बन वाला कंपाउंड हो गया क्योंकि यहाँ पे पेंटेन दिया हुआ है। ओके, अब इसमें two two three tri methyl substitute जुड़ा हुआ है, प्रतिस्थापी जुड़ा हुआ है। तो टू नंबर का कार्बन ये मान लेते हैं, टू नंबर का कार्बन ये मान लेते हैं, तो एक मिथाइल ग्रुप यहाँ, एक मिथाइल ग्रुप यहाँ, फिर थ्री नंबर पे ये जुड़ा हुआ है। तो अब देखिएगा इसमें डिग्री कार्बन को अपन डिफाइन करते हैं, टाइप ऑफ कार्बन एटम को अपन देखते हैं, तो ये हो जाता है वन डिग्री, ये हो जाता है फोर डिग्री, ये हो जाता है वन डिग्री, ये वन डिग्री, ठीक है, और ये हो जाता है थ्री डिग्री, ये वन डिग्री, ये टू डिग्री और ये वन डिग्री। तो देखो इसमें वन डिग्री भी मिल रहा है, टू डिग्री भी मिल रहा है, थ्री डिग्री भी मिल रहा है और फोर डिग्री भी मिल रहा है। तो चारों टाइप के कार्बन यहाँ प्रेजेंट होते हैं, तो आंसर हो जाएगा फोर। ठीक है बेटा, primary, secondary, tertiary and quaternary carbon are present, तो चारों के चारों कार्बन टाइप मिलेंगे यहाँ पर, आंसर हो जाएगा फोर। अब देखिएगा next question, the correct IUPAC name of following alkane is. तो ये कंपाउंड आपके पास दिया हुआ है, इसका करेक्ट आईयूपीएसी नेम आपको बताना है। तो देखिएगा एक लॉन्गेस्ट कार्बन चेन सेलेक्ट करते हैं, तो ये वाली कार्बन चेन जो लेंगे इसमें केवल दो ही सब्सटीट्यूएंट प्रेजेंट होंगे, बट ये वाली कार्बन चेन ले लें अपन इधर से इधर, ठीक है, तो इसमें कितने सब्सटीट्यूएंट मिल जाएंगे आपको, तीन सब्सटीट्यूएंट मिल जाते हैं, जिसमें दो तो इथाइल हो जाते हैं और एक मिथाइल हो जाता है। तो नंबरिंग कहाँ से स्टार्ट करेंगे आप? One two three four five six seven और एट कार्बन हो गए। ठीक है, तो हो जाएगा इसमें। अब अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग सब्सटीट्यूएंट को नेमिंग करते टाइम आप लिख देते हैं तो three six di ethyl two methyl octane इसका नाम मिलेगा। तो देखिएगा option three six di methyl two methyl octane, ये इथाइल, ये इथाइल है, three six di ethyl two methyl octane, five isopropyl three ethyl octane, three ethyl tertiary isopropyl octane, three isopropyl six ethyl octane. ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा बेटा, इसका आंसर हो जाएगा थ्री सिक्स डाई इथाइल, तीन नंबर के कार्बन पे और सिक्स नंबर के कार्बन पे इथाइल ग्रुप है और टू नंबर पर मिथाइल है, तो हो जाएगा answer first. Okay, next question, in Wurtz reaction N hexane is obtained from N propyl chloride, N butyl chloride, ethyl chloride, isopropyl chloride. तो देखिएगा सॉल्यूशन इसका, एल्काइल ग्रुप्स गेट्स डायमराइज्ड। ठीक है, कि एल्काइल ग्रुप जो होते हैं वो क्या हो जाते हैं, डायमराइज हो जाते हैं। तो यहाँ पे जो हेक्सेन बना है वो वुर्ट्ज़ रिएक्शन में किस रिएक्टेंट से बना है, तो वो हो जाएगा तीन कार्बन से। ठीक है, कोई एन प्रोपाइल क्लोराइड होगा, ठीक है, जो एक डायमराइजेशन कर लेता है और एन हेक्सेन बनाता है, छः कार्बन की रिंग, छः कार्बन की स्ट्रेट चेन डेवलप कर देता है। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप, When sodium acetate is heated with soda lime, the reaction is called. Soda lime के साथ हीट करवा रहे हैं सोडियम एसीटेट को, तो वो रिएक्शन कौन सी होगी आपके यहाँ पर? Dehydration reaction, decarboxylation reaction, dehydrogenation reaction या डीहाइड्रोहेलोजिनेशन। तो देखिएगा जब भी अपन सोडा लाइम की बात करते हैं तो CO2 molecule release होता है Na2CO3 के फॉर्म में। ठीक है, तो वो क्या हो जाती है, डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन होती है। तो देखिएगा सॉल्यूशन इसका, Soda lime is decarboxylating agent. CO2 is removed in the form of Na2CO3. Clear? Next देखिएगा आंसर डीकार्बोक्सिलेशन। अगला क्वेश्चन अपन देख लेते हैं। The gases liberated at anode in the electrolysis of sodium acetate are. तो देखिएगा यहाँ पर एनोड पर कौन-कौन सी गैसें होंगी, तो आप लोग जानते हैं कार्बन और CO2 जो है वो एनोड पर बनता है और हाइड्रोजन और अदर जैसे NaOH हो गया, ठीक है, वो आपके कैथोड पर बनता है। CO2H2, C2H6CO2 और H2C2H6 और H2O2। तो देखिएगा यहाँ पर इथेन और CO2 molecule जो है वो एनोड पर रिलीज होता है। At anode alkane and CO2। Clear? Answer हो गया। The following substance react with water to give ethane. ये कौन सा सब्सटेंस होगा जो वाटर के साथ रिएक्ट करके इथेन देगा? C H four, C two H three, ये सी टू एच फाइव होगा यहाँ पे बेटा, क्या होगा? C two H five. Okay, C two H five M G B R, C two H four O H, C two H five O, C two H five. तो देखिएगा जब भी रिएक्टिविटी की बात करते हैं तो वाटर के संपर्क में आने पर, वाटर के कांटेक्ट में आते ही हाइड्रोकार्बन में कौन चेंज हो जाता है बेटा? वो होता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। ठीक है, Grignard reagent on hydrolysis give alkane. Clear? काफ़ी इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, फिर भी अपन काफ़ी गलतियाँ कर देते हैं, स्लिम मिस्टेक्स कर देते हैं, तो वो आपको नहीं करनी है बेटा। थोड़ा सा क्वेश्चन जैसे जैसे क्वेश्चन बोलता है वैसे वैसे आप करते जाइए, आंसर तक अपने आप पहुँच जाओगे आप। ठीक है, reaction of R O H with R M G X produce, तो ये हो जाएगा R H, R dash H, R R, R dash R. तो अपन कहेंगे reaction of R O H with R M G X product with. तो देखिएगा जैसे ही एसिडिक मीडियम होगा तो आर ओ एच क्या है, एक, अ, वीक एसिड है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के कांटेक्ट में आएगा तो ये क्या करेगा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, हाइड्रोजन मतलब प्रोटॉन एक्सेप्ट कर एल्केन में कन्वर्ट हो जाता है। तो सॉल्यूशन देखिएगा, R O H R M G X R H R O M G X, तो एल्केन का फॉर्मेशन हो जाता है। तो आंसर हो जाएगा बेटा आर डैश, आर एच। इसमें देखिएगा जो, अ, क्वेश्चन होगा इस इनमें एल्किल ग्रुप जो है वो आर आर ही लिया गया है, आर डैश नहीं लिया गया, तो आंसर जो होगा इसका वो हो जाएगा फर्स्ट। ठीक है, क्योंकि इसमें, इसमें और इसमें चेंज है एल्काइल ग्रुप में, तो यहाँ पे आर लिया गया है तो आपको आर एच ही दिखाना है। ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, sodium salt of the following acid which is needed for the preparation of methane. तो यहाँ पर जो है मीथेन का प्रोपेशन, अ, प्रिपरेशन कैसे होगा, एथेनोइक एसिड से, प्रोपेनोइक एसिड से, ब्यूटेनोइक एसिड से या पेंटेनोइक एसिड से। तो यहाँ हो जाएगा एथेनोइक एसिड से, क्योंकि एक कार्बन लेस मिलेगा आपको यहाँ पर। ठीक है, sodium salt of the following acid which is needed for the preparation of methane. ठीक है, क्योंकि इसमें सी ओ टू मॉलिक्यूल रिलीज हो रहा है। क्लियर, सॉल्यूशन देख लीजिएगा, सोडा लाइम की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है और मीथेन प्राप्त हो जाता है और N A two C O three release होता है। क्लियर, सी ओ टू मतलब एक कार्बन लेस प्रोडक्ट यहाँ पर मिलेगा बेटा आपको। अगला question, the solvent use in Wurtz reaction is, कि वुर्ट्ज़ रिएक्शन में सॉल्वेंट के रूप में क्या लिया जाता है बेटा? तो सॉल्वेंट यहाँ पे ड्राई ईथर को काम में लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा आपके प्रॉपर्टीज का, ठीक है। Arrange the following in the decreasing order of their boiling point. अब यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट को देखेंगे कि N butane, two methyl butane, N pentane, two two dimethyl propane, ठीक है, ये ऑर्डर आपके सामने दिया हुआ है। तो आपको इसमें बताना है कि जैसे जैसे मॉलिक्यूलर वेट इंक्रीज होगा बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज होगा, ठीक है। तो अपन कह सकते हैं बीपी डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होता है मॉलिक्यूलर वेट के, ठीक है, मॉलिक्यूलर वेट के, बट बीपी इन्वर्सली होता है ब्रांच के, किसके, ब्रांच के, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान होनी चाहिए। तो देखिएगा यहाँ पर सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो हो जाएगा, सॉल्यूशन देखिएगा यहाँ पर, as number of carbon boiling point increases and as branching increases boiling point decreases, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा फोर्थ। कैसे? फोर्थ में एन पेंटेन एक स्ट्रेट चेन है, ठीक है। सेकंड देखो टू मिथाइल ब्यूटेन, ठीक है, साइड चेन हो गया, एन ब्यूटेन मॉलिक्यूलर वेट कम हो गया, ठीक है, टू टू डाईमिथाइल ब्रांच बढ़ गई, ठीक है, ब्रांच बढ़ गई, इसलिए इसका सबसे जो है वो कम हो जाएगा। फिर देखो यहाँ पर है एन ब्यूटेन, एन ब्यूटेन का इससे भी कम होगा, इस वाले कंपाउंड से भी टू टू डाईमिथाइल प्रोपेन, क्योंकि इसमें पाँच कार्बन है, ठीक है, बट इसमें चार ही कार्बन है, मॉलिक्यूलर वेट और भी कम हो गया बेटा, ठीक है। तो यहाँ पर अपन दो कंसेप्ट से इस क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, क्लियर। तो आंसर हो जाएगा आपके ये वाला। The compound with the highest boiling point is N hexane, N pentane, two two dimethyl butane, two two dimethyl propane. तो देखिएगा highest boiling point, highest boiling point की बात करते हैं तो अपन कह सकते हैं कि the boiling, the boiling point decreases with increases branching of carbon chain, ठीक है, बॉइलिंग पॉइंट decreases with increases branching of carbon chain, it increases with increases in the, uh, in the number of carbon atoms. ठीक है, तो अपन कहेंगे आंसर एन हेक्सेन। सबसे बेनिफिशियल और सबसे इजी जो, अ, होगा वो एन हेक्सेन का, अ, बॉइलिंग पॉइंट माना जाता है, जो हाईएस्ट होता है। ठीक है बेटा, नेक्स्ट देखिएगा अगला question, the increasing order of reaction of alkyl halide with zinc and dilute HCl क्या हो जाएगा? In increasing order of reaction of alkyl halide with zinc and dilute HCl। तो आपको, अ, रिडक्शन का जो है वो ऑर्डर बताना है, इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिडक्शन किसमें, एल्काइल हैलाइड और जिंक की रिएक्शन में डाइल्यूट HCl की प्रेजेंस में। ठीक है, तो ये ऑर्डर ऑप्शन देख लीजिएगा, पहले ऑप्शन हो जाएँगे ये आपके। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पर क्लोरीन का सबसे ज़्यादा क्या बताया गया है, इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिडक्शन बताया गया है, फिर सॉरी सबसे कम, फिर ब्रोमीन का और सबसे ज़्यादा आयोडीन का होता है। Nitroethane can be order be obtained from, uh, from ethane by following. तो यहाँ हो जाएगा action with H N O three concentrated at hundred degree centigrade, action with dilute H N O three at two hundred degree centigrade, action with H N O three concentrate at four seven five degree centigrade, action with H N O three concentrated at zero degree centigrade. ठीक है, तो देखिएगा सॉल्यूशन में नाइट्रेशन ऑफ एल्केन, जब भी नाइट्रेशन ऑफ एल्केन होता है तो वहां पर अपन ने, अ, लेक्चर में भी पढ़ा था कि, अ, जो है वो 400 से 450 और अबाउट सेंटीग्रेड पर नाइट्रेशन कंप्लीट होता है एल्केन का, क्योंकि एल्केन क्या होते हैं, रियल रिएक्टिव होते हैं या लेस रिएक्टिव होते हैं बेटा। ठीक है, बहुत ही कम रिएक्टिव होते हैं, इसलिए आंसर हो जाएगा देखिएगा 400 से 450 डिग्री सेंटीग्रेड या इससे अबाउ आप इसको ले सकते हैं। ठीक है, 475 डिग्री सेंटीग्रेड पर ये रिएक्शन कंप्लीट होती है, जिससे नाइट्रोइथेन का फॉर्मेशन होता है।
ओके, तो आंसर हो जाएगा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखिएगा, a mixture of C S two and H two S on passing over heated copper gives methane, ethane, complex mixture, propane. तो यहाँ पर जो है वो सॉल्यूशन हो जाएगा मीथेन। कि कॉपर की प्रेजेंस में सी एस टू और एच टू एस की रिएक्शन करवाई जाती है तो मीथेन का फॉर्मेशन होता है बेटा। ठीक है, इस रिएक्शन को आपको ध्यान रखना है। अगला question, the volume of oxygen required for the complete combustion of 4 litre of ethane is, तो 4 litre, 8 litre, 12 litre, 14 litre. Solution देखिएगा बेटा, सी टू एच सिक्स के 2 मोल लिए गए हैं और 7 मोल ऑक्सीजन हो जाता है, तो four C O two plus six H two O. ठीक है, तो वॉल्यूम क्या है, 7 वॉल्यूम है, तो जो भी, अ, मॉलिक्यूल होंगे यहाँ पर ऑक्सीजन रिक्वायर्ड 2 होते हैं, तो 14 लीटर यहाँ पर हो जाता है। Clear. N butane converts into isobutane by lithium aluminium hydride, A L C L three, N A B H four, Z N H C L. Solution देखिएगा बेटा, आइसोमराइजेशन, और आइसोमराइजेशन होता है जिंक एच सी एल की प्रेजेंस में। ठीक है, यहाँ पर एन ब्यूटेन से कन्वर्ट हो रहा है आइसोब्यूटेन। ठीक है, आइसोब्यूटेन, तो आइसोमराइजेशन यहाँ पर होगा कि जैसे कोई भी ऐसे कंपाउंड है आपके एन ब्यूटेन है और वो किस में कन्वर्ट हो जाए, आइसोब्यूटेन में, तो ये क्या है, आइसोमराइजेशन हो रहा है। और किसकी प्रेजेंस में, जिंक एच सी एल की प्रेजेंस में। ठीक है, next question, 2 methyl propane on oxidation with K M N O four gives, K M N O four gives, 2 methyl propane on oxidation with K M N O four gives. तो यहाँ पर देखिएगा 2 methyl propane 2 ol, 2 methyl propane two, uh, one ol, butane, butanol या ब्यूटेन 1 ऑल। तो सॉल्यूशन देखिएगा बेटा, माइल्ड ऑक्सीडेशन गिव अल्कोहल। ठीक है, माइल्ड ऑक्सीडेशन गिव्स अल्कोहल, क्या देगा, अल्कोहल देगा। ठीक है, और वो हो जाएगा 2 methyl propane 2 ol. Clear, okay बेटा।
कन्फर्मेशंस, कन्फर्मेशन से एक क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ पर, तो उनको भी अपन इजीली डिस्कस कर लेते हैं। The dihedral angle between the hydrogen atom of two methyl group is staggered conformation of ethane is 0 degree, 60 degree, 120 degree and 240 degree. तो हो जाएगा 60 डिग्री। ठीक है, टू मिथाइल जो ग्रुप होगा उसमें स्टेगर्ड कन्फॉर्मेशन जो होगा इथेन का वो 60 डिग्री होता है हर रोटेशन पर। ठीक है, तो देखिएगा staggered conformation from at 60 degree, 180 degree और 300 डिग्री। क्लियर, यहाँ पर ये रोटेट होता है जहाँ स्टेगर्ड मिलेगा आपको। नेक्स्ट जो है अगला question, the distance between the hydrogen nuclei in staggered and eclipsed form in ethane respectively are. तो देखिएगा 2.55 angstrom and 2.29 angstrom, 1.54 angstrom and 1.34 angstrom, 3.5 angstrom and 2.5 angstrom, 2.29 angstrom and 2.55 angstrom. तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा, सॉल्यूशन देखिएगा, in staggered form distance is more and in eclipse form distance is less. तो स्टेगर्ड की डिस्टेंस हाई हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, और इक्लिप्स की डिस्टेंस कम होती है। तो ऐसा कोई ऑप्शन देख लीजिएगा जिसमें आ, इसमें देखो पहले स्टेगर्ड दिया हुआ है फिर इक्लिप्स दिया हुआ है। इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, रेस्पेक्टिवली, क्रमशः, ठीक है। तो स्टेगर्ड को ज़्यादा आंकना है और इक्लिप्स को कम आंकना है एंगस्ट्रॉम में। तो देखिएगा ज़्यादा किसका होगा, वो हो जाएगा आपके 2.55 एंगस्ट्रॉम एंड 2.29 एंगस्ट्रॉम। क्लियर बेटा। Energy barrier between staggered and eclipse form in ethane is, तो एनर्जी बैरियर क्या होगा यहाँ पर, तो एनर्जी बैरियर हो जाता है बेटा 2.9 किलो कैलोरी पर मोल। ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर जो इक्लिप्स और, अ, स्टेगर्ड का जो एनर्जी बैरियर है वो 2.9 किलो कैलोरी पर मोल होता है।
Which of the following may exhibit conformational isomerism? CH2 double bond CH2, CH triple bond CH, CH3, CH3, CO2। देखिएगा यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड है बेटा, ओके, तो ये हो जाएगा आपके ethane. Only saturated compounds exhibit conformational isomerism, तो हो जाता है एल्केन। एल्केन में कौन सा आ रहा है? इथेन। ओके बेटा, next, the carbon carbon bond length is ethane is 1.54 angstrom, 1.34 angstrom, 1.39 angstrom, 1.2 angstrom. तो ये हो जाएगा 1.54 एंगस्ट्रॉम, क्योंकि कार्बन कार्बन है इथेन में, ठीक है। एल्केन, एल्केन में 1.54 होता है। The carbon carbon bond energy is ethane is 341.11 kilo joule per mole, 431.11 kilo joule per mole, 131.11 kilo joule per mole, 413.11 kilo joule per mole. तो हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन 341.11 किलो जूल पर मोल। क्लियर बेटा? In alkane the hybridization of all carbon is sp और sp2, sp2 और sp3, sp और sp3, only sp3। तो देखिएगा alkane hybridization of all carbon, alkane का हाइब्रिडाइजेशन sp3 ही होता है, only sp3। Clear? Methane is also known as, methane को और क्या कहा जाता है? Marsh gas, fire dam, both 1 and 2, green hydrocarbon. तो ये हो जाएगा 1 और 2। मेथेन को मार्स गैस कहा जाता है क्योंकि ये मार्सी एरियाज में मिलता है। फायर डैम कहा जाता है क्योंकि ये जल सकता है या जलने पर, अ, फायर, अ, फायर के साथ जलता है, यूँ कह सकते हैं आप सिंपली। अगला question, in Wurtz reaction in the preparation of alkane metallic sodium act as Oxidising agent, reducing agent, dehydrogenated agent, dehydrohalogenating agent. तो देखिएगा यहाँ पर जो है मेटेलिक सोडियम वुर्ट्ज़ रिएक्शन में किसकी तरह बिहेव करता है। तो देखिएगा रिएक्शन ये हो जाती है two R X plus two N A dry ether की प्रेजेंस में वुर्ट्ज़ रिएक्शन करवाई जाती है और एल्केन फॉर्म हो जाते हैं और to N A X release होता है। तो रिड्यूसिंग एजेंट हेलोजन को रिड्यूस करने का काम करता है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, रिड्यूसिंग एजेंट कहा जाता है। अगला question, the solvent use in Wurtz reaction is, शायद रिपीट हो गया है क्वेश्चन यहाँ पर आपके बच्चा, तो ड्राई ईथर काम में लिया जाता है। अगला question, for preparing is, uh, preparing an alkane a concentrated aqueous solution of sodium or potassium salt of saturated carboxylic acid is subjected to hydrolysis, oxidation, hydrogenation, electrolysis. तो यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइसिस होता है। Which of the following alkane can't be prepared by Wurtz reaction? Wurtz reaction में क्या नहीं बनता? C H four, C two H six, C four H ten, C six H twelve. तो यहाँ पे कांट प्रिपेयर्ड तो होगा मेथेन, क्योंकि डायमराइजेशन होता है वुर्ट्ज़ रिएक्शन में डायरेक्टली। सॉल्यूशन देखिएगा, alkane containing one carbon can not be prepared in Wurtz reaction. अगला क्वेश्चन देखिएगा, sodium acetate can be converted to ethane by the following method. Wurtz reaction, Kolbe electrolysis, decarboxylation in presence of soda lime और हाइड्रोजिनेशन। तो यहाँ पर जो है सॉल्यूशन मिलेगा आपको, इलेक्ट्रोलाइसिस जो होगा उसमें कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस होता है। तो देखिएगा, अ, सोडियम एसीटेट की रिएक्शन जो है वो करवाई जा रही है इलेक्ट्रोलाइसिस द्वारा, तो जिससे इथेन बनता है, सी ओ टू रिलीज हो जाता है, एन ए ओ एच बनता है और एच बनता है।
इथेन और CO2 तो एनोड पर बनेगा, किस पर बनेगा बेटा? एनोड पर। और NaOH और हाइड्रोजन जो है वो कैथोड पर बनता है। क्लियर? अगला क्वेश्चन देखिएगा, when sodium acetate is heated with soda lime the reaction is called. ये जो रिएक्शन है डीहाइड्रेशन रिएक्शन होगी, डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन होगी, या डीहाइड्रोजिनेशन रिएक्शन होगी, या डीहाइड्रोहेलोजिनेशन रिएक्शन होगी। तो सोडा लाइम की प्रेजेंस में डीकार्बोक्सिलेशन होता है, CO2 का रिमूव होता है, CO2 remove होता है यहाँ से, ठीक है। CO2 का निकलना ही डीकार्बोक्सिलेशन होता है बेटा। सॉल्यूशन देख लीजिएगा, CO2 is removed in the form of Na2CO3. Ethane can be obtained from the following: heating methyl iodide with sodium metal in dry ether, hydrogenation of ethene, sodium acetate on Kolbe's electrolysis, all the above. तो यहाँ पे ऑल द अबव, तो इथेन सभी से आप यहाँ पर प्रिपेयर कर सकते हैं। क्लियर बेटा? अगला क्वेश्चन हो जाएगा, on heating sodium propionate with sodium hydroxide and quick lime the gas removed is C two H two, C two H six, C H four, C two H four. तो सॉल्यूशन देखिएगा बेटा, C two H six alkane gas release होती है और उसमें भी इथेन। क्लियर? ये देखिएगा reaction, C H three C H two C double O N A, ये हो गया आपके सोडियम प्रोपियोनेट। इसकी रिएक्शन सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ ड्राई ईथर की प्रेजेंस में करवाते हैं तो क्या बनता है बेटा? इथेन बनता है। क्या बनता है? इथेन बनता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, इथाइल ब्रोमाइड और chloride can be converted to butane in the presence of lithium aluminium hydride, sodium और dry ether, alcoholic KOH, aqueous KOH। तो यहाँ पे सोडियम और ड्राई ईथर की प्रेजेंस में ये चेंज होते हैं, इथाइल ब्रोमाइड और क्लोराइड, ठीक है, ब्यूटेन में, क्योंकि डायमराइजेशन हो जाएगा, मतलब Wurtz reaction, Wurtz reaction. Okay बेटा, ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा। चलो इसकी रिएक्शन देख लेते हैं। वुर्ट्ज रिएक्शन है, देखो इथेन क्लोराइड है, इथाइल क्लोराइड सोडियम की प्रेजेंस में ड्राई ईथर, और ये किसका फॉर्मेशन कर देते हैं, ब्यूटेन का। ये आपके फर्स्ट लेवल जो है कंप्लीट होता है बेटा, इसको आप बहुत ही अच्छे से देखें, ठीक है। काफ़ी क्वेश्चन इसमें इम्पोर्टेंट हैं और ये एग्जिट एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो आपको इन सभी को अच्छे से वन बाय वन करके क्वेश्चन को देखना है, ठीक है। अब मैंने बहुत ही अच्छे से इसको डिस्कस किया है, कोई डाउट हो फिर भी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर पूछ सकते हैं बेटा, ठीक है। Thank you बेटा।